जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर एक बार बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है आप सभी का। आज हम बात करेंगे वृषभ राशि के बारे में। वृषभ राशि के 23 नवंबर से 30 नवंबर तक के राशिफल की चर्चा करेंगे और अंत में उपाय की चर्चा भी करेंगे, इसलिए वीडियो को पूरा अंत तक देखें व सुनें, तभी आप वृषभ राशि वालों के 23 नवंबर से 30 नवंबर तक के राशिफल की पूरी जानकारी प्राप्त कर पाएंगे। ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है, यानी मून साइन पर। जिन लोगों को अपनी राशि नहीं पता है वो लोग अपनी जन्म कुंडली में ये देख लें कि चंद्रमा उनकी किस राशि में है। जिस राशि में चंद्रमा है वही उनकी राशि है। जिनके पास जन्म कुंडली नहीं है वो अपने नाम के पहले अक्षर से अपनी नाम राशि जान सकते हैं और ये राशिफल अपनी नाम राशि से देख व सुन सकते हैं। और कौन-कौन से अक्षर वृषभ राशि में आते हैं वो आप वीडियो में देख सकते हैं और अपनी राशि जान सकते हैं। तो चलिए मित्रों शुरू करते हैं। पहले चंद्रमा का गोचर जान लेते हैं। चंद्रमा 23 नवंबर को मिथुन राशि में रहेंगे। वृषभ राशि वालों का दूसरा भाव है। दूसरे भाव में चंद्रमा के गोचर के परिणाम बहुत अच्छे तो नहीं कहे, कहे जा सकते, लेकिन फिर भी सामान्य से परिणाम होते हैं। धन के मामले में थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा, धन हानि भी हो सकती है। थोड़ा तनाव से बचना होगा और वाणी का ध्यान रखना होगा। अपने परिवार के लोगों के साथ वाणी पर संयम रखना होगा। आपकी पत्नी और पुत्र के स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा और धन लाभ में अचानक धन लाभ हो सकता है। तो इस तरह के कुछ परिणाम रहेंगे 23 नवंबर को मिथुन राशि वालों के लिए। और वैसे कुल मिलाकर सामान्य से परिणाम रहेंगे। सामान्य रहेगा 23 नवंबर का दिन वृषभ राशि वालों के लिए, जब चंद्रमा मिथुन राशि में गोचर करेगा, आपके दूसरे भाव में गोचर करेगा। अगर आप भूमि से जुड़ा हुआ कोई कारोबार करते हैं या पेट्रोलियम केमिकल पदार्थों से जुड़ा हुआ कोई कारोबार करते हैं तो उसमें आपको आज के दिन लाभ मिल सकता है। 24 नवंबर को नौ बजकर पचास मिनट से चंद्रमा कर्क राशि में प्रवेश कर जाएंगे और कर्क राशि वृषभ राशि वालों का तीसरा भाव है। तीसरे भाव में चंद्रमा के गोचर के परिणाम अच्छे होते हैं। तो 24 नवंबर को नौ बजकर पचास मिनट सुबह से और 26 नवंबर तक चंद्रमा का गोचर आपके तीसरे भाव में रहेगा। तीसरे भाव में रहेगा, छोटे भाई बहनों से संबंध अच्छे रहेंगे और छोटे भाई बहनों से आपका लाभ हो, छोटे भाई बहनों से आपको लाभ मिल सकता है। अगर आपके छोटे भाई बहन आपके साथ रहते हैं, कोई व्यापार कारोबार करते हैं, नौकरी करते हैं, सम्मिलित है परिवार में, तो आपको उनसे लाभ मिल सकता है और बाकी धन लाभ के योग बने रहेंगे। सफलता और सुख मिलता रहेगा। मित्रों का साथ मिलेगा। मित्रों के सहयोग से आपको सुख में वृद्धि होगी और लाभ भी मिलेगा। ऊर्जा उत्साह से भरपूर रहेंगे और मित्रों तथा छोटे भाई बहनों से लाभ होगा। छोटी यात्रा का योग हो सकता है, यानी छोटी यात्रा कर सकते हैं या छोटी यात्रा का प्लान भी आप कर सकते हैं।
तो इस तरह के कुछ चंद्रमा के गोचर के परिणाम रहने वाले हैं 24, 25 और 26 नवंबर को। 27 और 28 नवंबर को चंद्रमा सिंह राशि में रहेंगे, वृषभ राशि वालों के चौथे भाव में रहेंगे। तो चौथे भाव में रहेंगे, सिंह राशि में रहेंगे, दसम भाव पर दृष्टि रहेगी चंद्रमा की। चौथे भाव में गोचर होगा तो माता से बात विवाद से बचना होगा, थोड़ा तनाव से बचना होगा, माता के स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना होगा और मानसिक तनाव ना बढ़े इस बात का ध्यान रखना है। क्रोध में अपना काम बिगाड़ क्रोध में अपना काम नहीं बिगाड़ना है। पैतृक संपत्ति से लाभ मिल सकता है आपको आज के दिन, यानी 27 और 28 नवंबर को जब चौथे भाव में चंद्रमा का गोचर होगा सिंह राशि में, तो कुछ इस तरह के परिणाम मिल सकते हैं। उनतीस और 30 नवंबर को चंद्रमा कन्या राशि में रहेंगे और आपके वृषभ राशि वालों के पंचम भाव में रहेंगे। पंचम भाव में रहेंगे, प्रेम संबंधों में सफलता मिलेगी, शिक्षा में सफलता मिलेगी, संतान से लाभ मिल सकता है और अपने प्रेम संबंधों में वाद विवाद से बचना है, इस बात का ध्यान अवश्य ही रखना है। और अगर आपके वाद विवाद नहीं होते हैं तो आपको निश्चित ही सफलता प्रेम संबंधों में मिलने वाली है। आपके प्रेमी प्रेमिका के साथ तालमेल अच्छे रहेंगे और आपके प्रेम संबंध आगे बढ़ेंगे, आपका मन प्रसन्न रहेगा। और लेकिन वाद विवाद आपको बिल्कुल नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखना है। शिक्षा में सफलता मिलेगी, शिक्षा में आपका मन लगेगा, पढ़ाई में आप अच्छे से आप अपनी शिक्षा को आगे ले जा सकते हैं। और इस सप्ताह किसी महत्वपूर्ण कार्य में मिलने वाली सफलता करीब होने के बावजूद भी आपकी ऊर्जा के स्तर में थोड़ा सा कमजोरी देखने को मिलेगी। इस समय आप खुद को ऊर्जावान रखने में सक्षम नहीं हो पाएंगे, इसलिए ऊर्जावान रखने का प्रयास करें और ऊर्जा को अपनी उत्साह को नीचे ना आने दें, यानी कम ना होने दें, नहीं तो इसके कारण आपको कुछ समस्याओं का भी सामना करना पड़ सकता है। और आपके दसम भाव के स्वामी शनि इस समय आपके भाग्य भाव यानी मकर राशि में गोचर में रहेंगे और शनि का अपने ही भाव मकर राशि में गोचर आपके लिए अच्छा रहेगा। और गुरु का जो गोचर है वो आपके दसम भाव में है, तो दसम भाव में गुरु का गोचर आपको अच्छे परिणाम देगा, व्यापार कारोबार में लाभ देगा और उनकी जो दृष्टि है वो आपके धन भाव पर रहेगी, पहली पंचम दृष्टि। तो धन भाव पर दृष्टि रहेगी तो और गुरु आपके आय भाव के स्वामी हैं और धन भाव पर दृष्टि रहेगी तो आपको धन के मामले में भी अच्छे परिणाम देखने को मिल सकते हैं। तो ऐसे में इस सप्ताह आपको रियल एस्टेट से जुड़ा कारोबार है और भूमि से जुड़ा कोई कारोबार है तो उस पर ध्यान केंद्रित करने की ज़रूरत है, क्योंकि इस समय किसी भी पुराने निवेश से आपको लाभ भी मिल सकता है और किसी नई योजना में प्रॉपर्टी के मामले में निवेश के लिए भी समय अच्छा है। इन मौक़ों को हाथ से ना जाने दें और आप जांच परख कर विशेषज्ञों की सलाह लेकर आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अपने, आप अपने दोस्तों और परिवार के साथ अच्छा समय बिताएंगे। इसके साथ ही इस दौरान आपकी ऊर्जा और उत्साह और पारिवारिक जीवन में कई सकारात्मक बदलाव भी दिखेंगे। आपको घरेलू तना आपको घरेलू तनाव से दूर रखने में मददगार होंगे। कई लोगों को व्यापारिक और शिक्षा से संबंधित लाभ मिलने के योग भी बन रहे हैं और इस सप्ताह आपको शिक्षा के मामले में अच्छे परिणाम मिल सकते हैं और ऐसे में संभावना है कि आप अपनी शिक्षा को लेकर बेहतर प्रदर्शन कर पाएंगे, कई अच्छे मौक़ों का लाभ उठा सकते हैं। इसलिए खुद को आप कम न समझें, मेहनत करें, प्रयास करें तो आपको सफलता मिल सकती है। छात्रों को इस सप्ताह अपनी क्षमता को बढ़ाने का अच्छा अवसर तो मिलेगा ही, साथ ही इसका शुभ फल भी उन्हें आने वाले समय में मिलेगा। उपाय की बात करें तो आप शुक्रवार को गाय की सेवा करें, हो सके तो सफ़ेद गाय की सेवा करें और चावल, चीनी और दूध का दान भी कर सकते हैं किसी गरीब व्यक्ति को और सफ़ेद मिठाई का दान भी कर सकते हैं। तो इसमें से जो भी उपाय आप कर सकते हैं कर लें, आपको निश्चित ही लाभ मिलेगा। तो मित्रों, आज मैंने आपको वृषभ राशि वालों के 23 नवंबर से 30 नवंबर तक के राशिफल के बारे में कुछ चर्चा की। ये राशिफल सामान्य राशिफल है, सभी जातकों पर पूर्ण रूप से प्रभावी होगा ऐसा बिल्कुल भी संभव नहीं है, क्योंकि आपकी जन्म कुंडली में ग्रहों की स्थिति और आपकी वर्तमान दशा और अंतर्दशा और फिर ग्रहों के गोचर की स्थिति, इन सभी बातों पर बहुत कुछ निर्भर करता है। आप सभी स्वस्थ रहें, आयुष्मान रहें, धनवान रहें, ऐसी मेरी श्री कृष्ण भगवान से प्रार्थना है। जय श्री कृष्ण।